कुल अपने लिएर स्टार्ट किया था था है ना तो पूरा बेसिक से बात करते हैं linear equation linear equation किसको बोलते हैं जिनकी डिगरी कितनी होती है वान और अलो मिल क्या थे निए बोल रहो ऑछिंठी डिगरी क्या होती है वान उनको क्या बोलते हैं पूरा कॉंसेंट्रेशन बोर्ड में पॉल्नोमियल जिनकी डिगरी होती है वान उनको क्या बोलते हैं अब अब अपन को लिनियर एक्वेशन चाहिए दो वेरीबल में मतलब कोई भी दो वेरीबल लेंगे जनरली एक्स और य लिया जाता है आप कुछ भी ले सकते हैं ठीक है बट ज एक्स प्स बीवाई प्लस इकल डिवाई प्लस इकल डिवाई एक रिप्ली और साथ किया है एक लिनियर एक्वेशन ग्राफिकली किया बताता है अँ आए स्याट लाइनुट बेरी गुट और इसमें इसका सोल्यूछन की बात करू जो यह रोत यह क्ई एक एक्स्ट्रेट किसी भी लाइन में लाई करने वाले सारे पॉइंट को अपन बोलते हैं solution, roots या zeros of that line ठीक है और यह line है अगर यह किसी ने किसी की equation है ax plus by plus c कोई एक general linear equation into variable को जब भी plot करोगे तो straight line मिलेगा और जब भी इसके solution की बात करी जाएगी solution की तो वो कितने आएंगे कितने solutions आएंगे infinite कितने solutions आएंगे infinite ठीक है यह सब देखा था फिर आगया था पेर अब एक अकेली line की बात नहीं करनी है कितने की बात करनी है दो तो अब यह जो coefficient है यह तो कुछ भी हो सकते है तो एक को नाम दे दिया एवन एटू वी वन वी टू सी वन सी टू यह सारे के सारे constant है वेरीबल है आपका x और y ठीक है अब अगर दो line है तो वो क्या represent करेगा दो straight line अब दो straight line या तो एक दूसरे को कही न कहीं इंट्रसेक्ट कर रहा होगा या दो लाइन या तो एक दूसरे के पैरलल हो सकता है या दो लाइन एक के ऊपर एक को inside कर सकता है यह तीन के केसे देखे थे अपनने टेया और ओफ लीनियर एक्वेशन इंटू वेरीबल रिप्रेसेंट टू स्ट्रेट लाइन और यह दो इंट्रसेक्ट कर सकती है या पैरलेल हो सकती है या वो इनसाइड हो सकती है दीन एक तो मैथड़ है इन तीनों को देखने का ग्राफ बनाएं दो ग्राफ बनाना आता है आना ती क्योंकि मैं भी यह नहीं सिखोगा तो लीनियर एक्वेशन अगर आपको अगर ग्राफिकल मेथाड आप बना कर देख लो आपको पता चल जाएगा किया कि ऑपर उपर क्या है ठीक है फिर से एंसर देना एक अकेली कि लिनियर एक्वेशन इंटू वेर्येवल के कितने सॉलुशन्स होते हैं लेकिन पेर ओफ लिनियर एक्वेशन हें तो कितने सॉलुशन्स अगर पैर सेट कर रहे हैं तो अर। ये परएगर कोईं साइड कर रही है तो है फीक है तो नंबर ऑफ научडन स्विशन सों है पेर उफ लिनियर के और पर एक सता या यह कर रहें धन्यूल रख़ती हैं यहां इंट्रसेट पर रही है है यहां दो करोड़ों हैं, सारे दोनों लाइन में लाइक कर रहे हैं, क्योंकि दोनों लाइन एक के उपर एक ही है, चीक है, तो ये सारी cases देखे दे, तो पहला method को होगि अग्राफिकली, फिर एक और method था कि बीना solve करे, आप तैसे बता सकते हो कि line coincide करेगी, कि parallel होगी, कि intersect करेगी, तो उसके लिए अपने क्या बोला था, कि compare करो किसको coefficient को, सबसे पहले देखो, a1, a2 का ratio, b1 और b2 का, मतलब x के दोनों के coefficient, और y के दोनों के coefficient, एक बात ध्यान रखना, जब भी x का coefficient या y का coefficient देखो, तो वो equal to के same side में होने चाहिए, मतलब, अगर इस टेपको equation दिया हुआ है, 4x minus y is equal to 10, और एक जड़ा दिया हुआ है, 3y is equal to minus 4y plus 10, तो यह देखो, यह, sorry, यहाँ x, यहाँ यह x equal to कहां पर है, left side में, और यहाँ पर क्या है, right side में, तो उसको सबको पहले एक ही side में ले आओ, अभी तो sine को compare कर पाओगे, समझ में आ रहा है, तो एक बात बस क्या धेयान रखनी है कि जब भी coefficient लिखो, तो general form में ले के आओ, क्या यह general form में है, इसको general form में लाने के लिए इसको उधर लेकर जाना पड़ेगा, minus 10, क्या यह general form में है, तो general form में लाओगे ना पहले, तो पहले general form में लाओगे, उसके बाद ही compare करोगे, इस एक लिएर, इस एक लिएर, चलो भीया, तो जब भी pair of linear equation into variable हो, आपको compare करना equation को, अगर a1 by a2, b1 by b2 के बराबर नहीं है, तो कितने solution? 1, और यह क्या बताएगा, line will intersect, लेकिन अगर a1 by a2, b1 by b2 के बराबर है, और c1 by c2 के बराबर भी है, तो क्या बताएगा, coincide line, पूरा same, a1, a2, b1, b2, c1, c2, सब same, मतलब line एक के उपर, एक ही line हो गई, है न, जैसे अगर कोई भी line है, 4x-y is equal to 10, सब को 2 से multiply कर दो, तो 8x-2y is equal to 20, same line बन गई, तो देखो, coefficient क्या हैंगे हमेसा, same, तो किसी भी एक line को कोई भी constant से multiply कर दो के तो, जो line बनेगी, वो coinciding line ही बनेगी, is that clear? इस एट लियर? चलो, तो पहला case हो किया यह, अगर a1 by a2, b1 by b2 के बराबर नहीं है, solution और अगर a1 by a2, b1 by b2 के बराबर है, लेकिन c1 by c2 के बराबर नहीं है, c1 by c2 के बराबर नहीं है, तो कितने solutions आएंगे? 0 solution, इसका मतलब होता है lines क्या है? parallel, यह पढ़े थे last class में? परसों, कल तो पूरा time waste हो गया, फिर अपन ने यह सारे portion solve किये थे, कि आपको देख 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 के खाली बताना था, line parallel हो को side करेगी या, intersect करेगी, तो यह आपने बताया थे, बहुत फड़ा फट easy थे, I think बहुत सारे लोगों को answer आ रहा था इसमें है न, और आना भी चाहिए, भाईया 10th class के बच्चे हो, देख देख के बताना था, यह आना में बस हटके थे, जबकि कुछ नहीं था, क्या बोला था, infinite solution, infinite solution कब होगा, जब point side करेंगी, point side कब करेंगी, जब x का coefficient, x का coefficient का दोनों का ratio, y का coefficient, y का coefficient का ratio, constant और constant का ratio, तो तीनों को क्या करना था, equal, तो answer आगे था, k is equal to something, आया था, 5 or 6 उचाया था something, है न, ठीक है, now, solving the pair of linear equation, pair of linear equation को solve करने के तीन तरीके, एक तो था, एक और चार तरीके थे, एक तो था graphical, जो 9th में था, 9th में का अभी भी मितलब graphical method है, लेकिन graph, मेरे ख्याल से CBSC में नहीं देगा, क्योंकि उसको graph paper फिर देना पड़ेगा, साथ में, है न, तो बाकी method आप आने चाहिए, substitution, elimination और cross application भी आप लोगों को किस लेवर से cut हो चुका है, तो में आप लोगो आना चाहिए, substitution और elimination, substitution method आप बच्पन से करते आ रहे हो, एक value उठाई कहीं से, दूसरे में put कर दी, है न, उसके उपर तो पूरा exercise homework भी थी आ था जो आप लोगों YouTube से समझ के करके आये थे, है न, तो substitution method, अब इसमें क्या YouTube attempt करना था, value उठा के put करना था सही गलत कुछ भी, मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को सही answer चाहिए, मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को सही answer चाहिए, मेरे को attempt चाहिए आपका, कि आपने अपना दिमाग लगाया, थोड़ा सा utilize किया, तो substitution, अब next method क्या है, elimination, तो कल जीतने questions आपने substitution से किये थे, वो सारे की सारे questions अभी अपन करेंगे किस से, elimination से, तो elimination, word से समझ में आ रहा है, कुछ को क्या करना है, eliminate, निप्टा देना है, हैना, x को या y को, वहरमी से मार डालेंगे अभी अब यह बन, हैना, चलो, तो सुरुवात करतें, example से, इसी example से start कर लें, हैना, same question, कल जो किये थे, डिट्टो वही questions है, बस method अलग है, हैना, यह question मैं कर रहा हूँ, रुख जए, रुख जए, रुख जए, रुख जए, यह question मैं कर रहा हूँ, इसके बाद वाले questions, very good, मतलब आपकी जीड, हाँ, चलो देखो आप इधर, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, जब भी fraction को add करना होता है, तो denominator same होना चाहिए, नहीं होता है, तो same करते हो, LCM लेके, वही मैं भड़ यहाँ पर करना है, मैं चाहता हूँ, X यहाँ में से किसी एक कोड़ा दू, कब उड़ा पाऊंगो, जब वो same होंगे तो भी न उड़ा पाऊंगा, yes or no, बस तो same बनाना है, जैसे कर LCM लेते हैं, जब भी, मालो, 2 by 6 और 15, मालो, 3 by 15, अगर add करना है, तो LCM लेके, आपनों denominator को same करते हो, 6 और 15 का LCM कितना आएगा? 30, तो आप 30 बनाते हो, 6 को भी 30 बनाते हो, इस 15 को भी 30 बनाते हो, तो 6 को 30 बनाने के लिए किसे मिल्टिप्लिय करोगे? 5 से, और 15 को 30 से किसे मिलुपिलिप्लिय करोगे? Same, यही बिडिटो चीज, किधा सुनो, यही चीज आपको यहाँ पर एप्लाई करनी है, आपको और अज़ो भारा एक्सराइस करो अब बार एक्सराइस करो अरे ब्लड सर्कुलेशन फास्टों नेंद नहीं के फिर आओ भारा भारा तो खड़े हो जाओ जो तो थोड़े जरुद भाई पर है ना डोंट वरीजीम चाने की जबत नहीं है यहीं वरकाउट हो जाएगा पूर मैक्सिमम है उससे जातो तो हालत खराब होगी होगी तुमारी है जो इधर देखो इधर देखो अब मेरे को बराबर बनाना है एक्स को या वाई को ऑफिस सी बात है देखो यहां पर एक वाई के आगे क्या है वन इसको मैं किसी बीची से करूंगा तो 5 के बराबर आजाएगा मतलब किसी बीची से 5 से मिल्टिप्लाइ करूंगा तो असान दिख रहा है तो ज्यादा आसान है कि मैं इसक्या वाई को इसके वाई के बराबर बना दूं यह सौर नो लेकिन आप चाहते तो आप X को भी कर सकते थे 4 और 6 का लसी मिखास जाता 6 x 2 12 बन जाता लेकिन आप इस पो सेम करना ज्यादा बुद्धिमानी वाली बात है कि वाई को सेम करना तो उसमें को मैं को मैं करना पड़ेगा हां बट अगर यहां पर वन के जगा कुछ और होता तो करना ही पड़ता दोनों को मैं समझ रहे हो बट अगर कभी ऐसा हो पॉइंट है मैक्रोसाफ्ट वाले को मैसेज करना पड़ेगा इमेल है ठीक है तो एक्स को या या को क्या करना है सेम तो मैं किसको सेम करूँ य को तो य को सेम करने के लिए मैं को इस पूरी क्वेश्ट को किस से करना पड़ेगा है या था माइनस सब्सक्राइ ना 15 करने पीटक घंख तो इससाथ ने के लिए कि पूरे को किस से लगा किस से तो 5 इंटू आई 5 into 4x minus 4x minus 20x is equal to 5 into 1 तुम लिखते क्या रखते हो 24 घंटे में को समझ में नहीं आता है तुमको तो उठा के पटेटना को किसी को भी पोल दूगा तो उठा के पटेक देगा इसको छोड़ गया है हां ठीक है और इसको वैसा का वैसा लिख दो 6x minus 5y is equal to 9 बस इसको आगे पीछे कर दिया मैं ठीक है अब एक बाइब बताओ यह दोनों equation को मैं add कर दूँगा तो 5y minus 5y उठ जाएगा मार देंगे एक दूसरे को तो मैं बस 5y नहीं पड़ गया माइनस 20 प्लस 6 कितना हो जाएगा माइनस 14x is equal to 5 plus 9 कितना हो जाएगा तो एक्स की वैल्यू आ गई माइनस 1 बाइस समझ जाए तो इसको बहुत है elimination method अब x आ गई एक्स की वैल्यू तो आपको किसी में पूट करना पड़ेगा इसमें इसमें तो y की वैल्यू हो जाएगी ठीक है माल लो माइनस 1 यहां पूट कर दिया तो माइनस 1 इंटो माइनस 4 फोर उदर जाएगा तो माइनस 1 माइनस 4 माइनस 3 y की वैल्यू आ गई त्यारे हो LCM लेकर के अरे क्लास्ट में पहली बार पढ़े होगे LCM की फोर्त में LCM SCF कब पढ़े थे पहली बार है थर्ड में कि अब तो मुंग तो नौदे की तैयारी की होगे तो 6-7 तक का मैट्स पढ़ लिए होगे फ्योक्शिफ्ट क्लास में है ना अब तुमने इसए वाले भी परढ़ लिए होगे आगे आगे का मैस्तों नहीं पढ़े चाहा हुआ है ने आज घुमने कि गया यह इसगा पित ख़े काली भासें रिया था वाराज चला की वह पूंने वह हैं तक सब्सक्राइब भासें का मिस्ट चाहिए है की दो है है कुलेर हो गी अपट्ट सवान से करना है ठीक है अगला सवाल आपके और से करना है पड़ा संव कर ना है कि है यह फॉषे ऑटे सूल्व रही एक सब्सक्राइब तो वसकता है तुम्हारे बाजू अलग अगा अगर चिटिंग ना करें तो अगला सवाल अग्ला सवाल क्या पैरा सवाल आपके स्क्रेंग पर तो वही सारे questions तो है मैं बोला तो अपस method चेंज हो गया तो एक्वेशन तो बनानी आ गई होगी कल तो बताए हूं सारी में कि अलाएं सब्सक्राइब अलिमिनेशन मैंत देखना है इसारी में परसो है तो लाइफ लास थी रिकॉर्डेट थी आने के बाद रिकॉर्डेट देख सकते थे कोई भी एपसेंट होगे तो रिकॉर्डेट लेक्चर देख क्या होगे यूटुब का था वाच्मिनेट भी बढ़े जाएगा वीडियो देखोगे तो आया एलिमिनेशन मेथट से अरे ये कोशन परसों ही किये थे सवाल फिर से करना एंग्रेजी पढ़ो दुबारा में भी नहीं बनेगा ना मैं आप बाते कर रहे हो तुम मुझ चारों मूर्ती बन के बैठे हुए हो वुश्सारी में रखो आज भी यही कि रहा है अब बैट जाखा मत पुखे आज अब नहीं हो रहा है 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 बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कॉंगुरेंसी वह चैप्टर ट्रेंगल्स और लेटरल्स बहुत जादा ज़्यादा ज़रूरी है सर्फिस एरिया वॉल्यूम है ना एक्टराइजेशन पॉलिनॉमियल सर्कल्स नाइंत का यह चैप्टर मतलब अगर नहीं पता है तो टैंसर प्रॉड्रम जाएगी बदा दे रहा हूं मैं अगर कॉंगुरेंसी नहीं आता तो सिमिलारिटी कहां से करोगे फिर है ना सिमिलारिटी में कॉशन में यूज आएगा कॉंगुरेंसी अरे पढ़े हो यादा रहा है ना सरक्ल्स के थेओरं थे कुछ नोगा यादा रहा है यह से मार्क में जितने भी एंगल बनाऊ सब इक्वल होंगे ना से मार्क से सरकल में बनाऊ इस अब के बहुत साई प्रापटिस थी वह यह हुआ के अलिमिनेशन में थाट से गर्ल्स हुआ की नहीं कोशन देने के बाद तो तुम मूर्ति मन गाते हैं सबके सब एक बार किसका चाप रहा है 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 कंट्रोल अधै कंट्रोल आया एलिमिनेशन में थाट से एलिमिनेशन से की हो पक्का है कि सोची रहे हैं भाहिया तो इक्वेशन बनाना कल ही तो सिखाया हूँ वही तो कोशन लेट इटो कल मतलब पर सो कि अधिया है है तो मेरा टेवल लग जाएगा यह यह उच्छावाला थोड़ा नहीं पर कीवर्ड सब उसके उपर आजाएगा यहां से बैटके माझा सबस्क्राइब इतना उचे टेवल रहेगा तो नहीं दीखेगा तुमोंको इतना इसके लेगा अरे यह होर्जेंटल लेवल से तुमीची रहेगा तुम अपनी चिंदा करो दूसरे की चिंदा ना करो है हाफ दो पैरिमीटर ओफ और गार्डन उस लेंद इस पूर मिटर मोर दैन इट्स मिटर हाफ दो पैरिमीटर दिया हुए अगर मैं पहली एक्वेशन में दूसरी एक्वेशन को माइनस कर दूँ तो माइनस कर दूँ तो मैंनस एल कट गया नहीं पढ़ गया है ना फिर इदार खुशे-शी नहीं 10-20 तो मैंस बी आजाएगा फिर इधर 4- 36-実 आएगा माइन शर्टी 2-1 प्लस भी वैसा वैसा ठीक है अब वो भी है इधर आगा तो माइनस बंजाएगा तो माइनस बी माइनस बंजाएगा माइनस तू भी इस इकोल टू माइनस 32 माइनस मेनस कट लिया तो तो बी की वैलियू आ टाटी टू बाई तो वही एंसर आना है कल वाला बस यह मैथन्ट कौन सा हो गया Elimination method अपने Eliminate कर दिया न डारेक्ट कर दिया और कल क्या किया था इस एल की वेल्यू 4 प्लस भी यहां पूट कर दा बात तो सेमी है वैसे दोनों बट आपको जो मैथाड बोल देगा आपको वही मैथाड करके दिखाना पड़ेगा अगला सवाल यह नहीं अच्छा करो जलदी से एलिमीनेशन मेथाड से हाँ जो भी एंसर आया होगा अधिन मेथाड दें और एक मैं पहले पता दे रहा हूं दो तिन दिन के अंदर टैस्ट होगा एक बार में पता तो चलिए भाई तुम्हारा दिमाग किसका इसका चलता है प्लास में किसको ज्याद अच्छा को अच्छा को अच्छा को अच्छा को एक वेशन पीछे से देखके लिखनी है कुछ पनाना एक हो रही है यह यह नहीं को भी चाहिए अशिर्वाद में से सबसाद आशिर्वाद क्रीशी खाया है और रोहन क्रीश और रोहन दो लोग खाया है सबसेगा अच्छा कि अभी कि गल्स में कौन दो लोग उस इंप्रेमेंट किया ना तो कौन सा नमबर एड़ करना है एप में पता जिना मेरे ना मतलब एप फाइल तो ही वह मैं सेंड कर दूंगा इंस्टॉल करते ना भले ले स्टोर में नहीं आया है एप तो रेडी है अल्रेडी ए एपी के फाइल तो है सेंड कर दूंगा इंस फॉल कर लेना ठीक है और बोइज में तुम है ना इस जितने भी नोट्स कोश्चन से सब में अपलोड कर दूंगा असमें आज ही कर दूंगा लिखा हुआ तो पुरा नौट्स भी रहेगा विए पर अप्लस फिसिक्स के मैंड सब्सक्राइशन मेथड से की हो बागी गर्ल्स श्रार वन टू अथार वन टू दोनों अथार में दोनों एकी स्कुल में कर दो तो अधा है अग्या अधार में आपक्रणाओ ना मैं यह नहीं बतांगा कि कल्टेस्ट है सुन लो जब भी कजने सब्सक्रांद मैं नहीं बलूंगा कि कल टेस्ट है आज बता दिया हूं तीन चार दिन के अंदर कभी भी टेस्ट हो सकता है अब कल भी हो सकता है चारों शेप्टर है of trigonometry application of trigonometry polynomial linear equation into variable एक ठीक है मैं अब यह नहीं बताऊं कि काल टेस्ट है हो सकता है कली हो हो सकता है परसों हो यह फिसके एक दिन बाद हो नहीं हो यह ग्यारंटीट है युद्रें लिए लेर यह जाणना है कि कौन कौन कितना हावा में उड़ रहा है तुमों को cbc को cbc लेवल का मिलेगा इसी सीगे तुम्हों को सिपीसी लेवल का करोगे है यार क्वेशन क्या दिक्कत है बहुत अंतर है तुम लोगे में बहुत दिक्कत है कि जाना है आपको कहीं ट्रेन शुप रही है को इंतजार कर रहा है आपका को इंतजार कर रहा है आपका हम आप दो आपके हैं है । चार्जे ए वो है और जो पट ये की चार ine से वो कितने हैं वाई तो एक स्टूडेंट है वो कितने दिन रहा 20 दिन तो एग जो फिक से च्रच की सहाट प्लड के लेगा है लगेगा को कितना देना पड़ा एक हजार अब यह तो मैं दूसरी बार कर आ रहा हूं तो बनना चाहिए एक्वेशन खुद से बीना पीछे पल्टे समझ रहे हो खुद भी देखे और दूसरे को भी दिखा रहे हो तुम दोनों तो मैं भी डूब होंगा आद तू भी डूब हाद में सब को चलो फिर एक स्टूडेंट भी है जो 26 निन रहा तो फिक्स चार्जेस तो उतनी लगे होंगे 26 दिन का हो गया 20 y is equal to अब एक बात बताओ elimination में x already same है तो मैं y को same क्यों करूँ समझ रहे हो तो माइनस कर देता हूँ इस एक्वेशन में उपर वाले एक्वेशन को माइनस तो एक्स ने एक्स को मार दिया हपीस माइनस विस 6y is equal to एक्स वास्ती तो वाई की वैल्यू एक्स वास्ती भाई है सब्सेटूशन से जादा इजी है elimination सस्ता है थोड़ा करता है क्लास रिकॉर्ड हो रही है इस केमरे में इस है इस है नेक्स पोशन नेक्स पोशन यह सारे कोशन किये हुए है मैं चाहूंगा कि तुम्होंगी इक्वेशन खुछ से बनाओ कि वाई 30 आ गया तो कहीं पर पूट कर दो 30 इंटू 20 तो 600 तो प्लस 600 इदर आगा तो माइनस 2000 माइनस चाहसो तार सो कि करो चला है है हां ठीक है ऐलीमिनेशन मेथड प्रेक्टिस करनी है औरिया है झाल झाल पापा कही है न दिखाओ अब तुम हरे में आसे चेक करना पढ़ेगा अच्क झाल झाल बन्ट जाओंट लिड़ा है हुआ है यह कर रहा है कर रहा है यह भाइस आपकर आपके रहा है गलत अभी नहीं कर रहे हो गलत किये हो इतना देर से बैठा हुआ हूँ स्टार्ट नहीं कियो मैं उठके हैं तब जाके स्टार्ट कियो मजाग चल रहा है गलास में सक्वाइबनावबनाप मैं तब जा जिरा है, प 댁 हैं कियämä गलत कियो मैं is कि बींदा स्राटार हुआ है तब जाके यहाँ तक बिसा रहा है गलत कियो मैं शज़किने में लगाग कर द звучette पहा हैं तो इतना देर समय दिया जा रहा है कि भी है तुम एटेम्ट करो दिमाग लगाओ और किया हुआ कोशन है एक्वेशन तो लिखी सकते हो कम से कम असी मजाग जरूरी है लेकिन वही कोशन तो सौट करो पहले क्यों विलन बनने में मर्जूद करते हो में लगो मान लो भी अब 50 और 100 के नोट है 50 के जो नोट है और 100 के वाई टो तल नोट 25 बोला है तो एक प्लस वाई इकोल तू 25 अब 50 जैसन नोट है तो वैल्लू कितनी हो गई 50 X सब याल नोट है तो अन्रेड वाई ओर टोटल वैल्यू कितना बोला है 2000 तो यह एक प्रेशन आल्रेडी जब मैं एक बार बना चुका हूं आप लोग ध्यांद दे चुका है तो दूसरी बार तो तूरंद बनना चाहिए है कि नहीं है बस अब एक को सेम करना तो एक को सेम कर दूं एक सेम करने के लिए यहां पर 50 से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा पर भी 50 यहां पर भी 50 आप दुनों को क्या करता हूं माइनस नीचे वाले में उपर अलेगो माइनस तो इह नहीं पड़ गया सवाही माइनस पचास हुआ कि इतना मन जाएक पचास वाही और यह लिखा हुआ है 5525 को 550 लिखा हुआ है ठीग है तो दो हजार में 1250 माइनस करोगे तो कितना जाएगा 750 तो य की वैलिवा गए 750 वाई 50 है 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 अब करी एलिमिनेशन मेथड हो गया आप कहीं से वह उठाकर कहीं पूट नहीं कर रहा है अब क्या किए आपने क्या किसी एक जी सेम करके क्या कर दिया माइनस तीक है 3.3 इसमें से एक कोश्चन तो मैं करा दिया 3.2 और 3.3 जो लोग नहीं किये उनके लिए दो एक्सरसाइज हो गया जिनका पूराना पाप बच्चा हुआ है उनके लिए 3.2 3.3 और जो पूराना कर रखे होंगे उनके लिए खाली क्या हो है 3.3 और तुम्हों सुधर जाओ याज तो यह करके आता अच्छे से गुड एरी गुड कोशन करना है ना अच्छा दस होगे थे क्या तो आगे का वह एक्सरसाइज कंप्लेट एप्लिकेशन और मेटरी हो जाएगा है ना कल पूरा ट्रिक्नोमेट्री अप्लिकेशन और में जितने भी कोशन डाउट हूं भी कल पूछी लोना सारे यह चप्टर को फिर बंद दरेंगे ठीक है है न कोई नहीं चाप्टर तुमों का चालू करेंगे ठीक है तुमों का हूंक क्लियर सी वेसिवालों का लिख लिए कॉपी में क्या है 3.2 3.3 कहा लिए लिखे कहा हूं भरोसा नहीं है मिरको 3.2 और 3.3 है मतलब जो बचे हैं कोशन उसमें से करना है था सबना कोशन ठीक है मतलब जो भी डाउट है ट्रिग्णोमेट्री अप्रिकेशन आप्रिकेशन लिखिया हूं हां